देखिए आज की क्लास में हम लोग एलियस मेथड स्टडी करेंगे। देखिए एलियस मेथड क्या होता है, इसमें क्वेश्चन देखिए इस टाइप से फ्रेम रहेगा। Give a complete distribution for P, a four point distribution as P one equal to seven by sixteen, P two equal to one by four, P three equal to one by eight and P four equal to three by sixteen are given. मतलब चार वैल्यू दी हुई है। अब इसको सारों को जोड़ोगे, जब आप इनको जोड़ोगे seven by sixteen plus one by four plus one by eight plus three by sixteen, ये पूरा क्या आएगा? ये चूंकि एक का ही पार्ट है, मतलब, मतलब जो प्रोबेबिलिटी होती क्या है, सबका सम वन होता है। आप सिक्सटीन करिए, seven plus four plus two plus three, sixteen by sixteen, ये आ गया वन। तो ये तो प्रोबेबिलिटी दी हुई है, समझ गए। तो अब क्या करना है, एक कंप्लीट डिस्ट्रीब्यूशन इसका निकालना है। एलियस मेथड में इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है। कैसे, देखिए इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है, चूंकि हमारे पास फोर वैल्यूज हैं, एन इक्वल टू फोर यहाँ है। अब हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है थ्री इक्वेशन में, क्यू वन, क्यू टू और क्यू थ्री। तो एन माइनस वन हो जाएगा यहाँ four minus one equal to three. तो मतलब हमें अगर फोर, फोर दिया है, फोर डिस्ट्रीब्यूशन, तो हमें फाइनल जो, अ, मिलेगा उसमें तीन इक्वेशन में डिस्ट्रीब्यूट करना होगा। तो अब Q1, अब देखिए इस एग्जाम्पल से हम ये हमने सोल्यूशन बना लिया है कि Q1 की वैल्यू ये आ रही है, जो जो Q1 distribute होगा इसमें चार वैल्यू हमें चाहिए, ठीक है। तो, अ, मैक्सिमम दो वैल्यू जो है नॉन जीरो होंगी, बाकी जो दो वैल्यू हैं वो जीरो हो जाएंगी। मतलब इसकी कंडीशन है, जो डिस्ट्रीब्यूशन का रूल है, एलियस मेथड का जो रूल है वो ये कह रहा है कि मैक्सिमम दो वैल्यू नॉन जीरो होंगी, बाकी सारी जीरो होंगी। तो अब चूंकि चार ही वैल्यू हैं, इसमें चार वैल्यू आएंगी तो दो, दो नॉन जीरो हो गई तो बाकी दो जीरो। ऐसे ही इसमें Q2 में दो नॉन जीरो, दो जीरो, Q3 में दो नॉन जीरो, बाकी, बाकी सारी जीरो। मतलब दो से ज़्यादा नॉन जीरो कभी नहीं होंगी, मैक्सिमम दो ही नॉन जीरो होंगी। और अगली कंडीशन क्या है कि इनका जब सम करोगे किसका किसका, Q1 का पहला एलिमेंट क्या है five by eight, Q two का पहला element eleven by sixteen, Q three का पहला एलिमेंट जीरो। इनको जब सम करोगे ये होगा, Three into seven by sixteen, मतलब ये ये इक्वेशन पे वैलिड होना चाहिए। इनका सम आ जाएगा three into seven by sixteen. अब इनको जोड़ लीजिए, five by five by eight plus plus eleven by sixteen, ये हो जाएगा फाइव, मतलब इसको कर लीजिए ten by six sixteen plus eleven by sixteen, तो इलेवन और टेन कितना हो गया ट्वेंटी वन, ये आ गया ना three into seven by sixteen, इस इक्वेशन के बराबर आ रहा है। ऐसे सेकेंड केस में देखिए, सेकेंड केस में इक्वेशन नंबर टू में मतलब ये जीरो, ऐसे देखिए इस तरह ऐसे बना लीजिए, ये ये चीज का सम करना, मतलब दूसरा जो एलिमेंट है Q1 का जीरो, Q2 का दूसरा element five by sixteen, Q three का दूसरा एलिमेंट सेवन बाई सिक्सटीन, इन तीनों को जो सम करोगे ये हो जाएगा थ्री टाइम्स पी टू, ये इक्वल टू आएगा three times P two, P two क्या है वन बाई फोर, तो ये इसके बराबर आना चाहिए। ऐसे अगला कंडीशन क्या है, three into one by eight होना चाहिए, ये तीनों का सम, मतलब Q1 का तीसरा एलिमेंट, Q2 का तीसरे, तीसरा मतलब तीसरे नंबर पे जो है थर्ड नंबर पे जीरो, और Q3 का तीसरे नंबर पे क्या है जीरो, तो ये ये इस तरह से आना चाहिए, तो आ रहा है, इसमें भी सही है। फोर्थ में three by sixteen, three by sixteen का थ्री टाइम्स, ये सिक्सटीन है, ये सिक्सटीन है, थ्री का three into three by sixteen ये इक्वल होना चाहिए, ये जो लास्ट में बचा ये zero plus zero plus nine by sixteen, तो ये भी आ रहा है, इसका मतलब ये हमारा सही डिस्ट्रीब्यूशन है। तो इसी फॉर्मेट में हमें डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूट करना है। अब ये आएगा कैसे, ये रूल है, ये रूल है जो हम सीखेंगे कि कैसे ये आया है। समझ में आया हमें करना क्या है, ये तो हमें समझ में आ गया कि कि आपका P1, P2, P3, P4 दिया हुआ है। इससे हमें तीन इक्वेशन बनानी है Q1, Q2 और Q3 की, जो इस तरह से वैलिड हो कि Q1 का पहला एलिमेंट, Q2 का पहला, Q3 का पहला, जब तीनों सम करोगे ये थ्री टाइम्स P1 हो, ऐसे Q1 का दूसरा, Q2 का दूसरा, Q3 का दूसरा, इनको ऐड करो तो ये थ्री टाइम्स P2 हो, इस तरह से सो ऐसे चलता रहेगा। ओके, और Q1 में मैक्सिमम दो ही एलिमेंट नॉन जीरो होंगे, बाकी सारे जीरो होंगे। चूंकि चार एलिमेंट होगा Q1 में तो दो नॉन जीरो हो गए, बाकी दो जीरो हो गए। ये सारी कंडीशन को देख करके हमें बनाना है। अब आइए हम लोग चलते हैं कि कैसे इसको निकालना है Q1, Q2 और Q3।
तो देखिए यहाँ थोड़ा सा थ्योरेटिकल बैकग्राउंड दिया हुआ है। एलियस मेथड क्या कहता है कि ये ये जो आपका, आपकी प्रोबेबिलिटी थे P one, P two, P three, ये तो सेट हो गया पी का प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन। मतलब अभी इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, बाकी जब तक आप न्यूमेरिकल नहीं देखेंगे हम लोग तब तक ये पूरा क्लियर समझ में नहीं आएगा, बस हल्का हल्का देख लीजिए। ये हो गया। अब जो फॉर्मूले के हिसाब से देखेंगे तो जो हमने निकाला था अगर एन इक्वल टू फोर आ रहा था तो one upon n minus one जो पी होगा, p equal to one upon n minus one summation of k to one से n minus one q k, where q k having at most two non zero component and a valid P M F probability mass function. अगला लेमा हो गया। लेमा यहाँ ये कह रहा है कि जो प्रोबेबिलिटी आप दी, दिया गया होगा उसमें से एक एलिमेंट आपको ऐसा मिलेगा जो लेस देन होगा one upon n minus one, ठीक है, समझ गए। एक चूंकि सारी सारे का सम वन है तो एक एलिमेंट आपको ऐसा मिलेगा जो होगा one upon n minus one से छोटा, तो हमें उसका एक बड़ी चूज करना होगा कि दोनों का जो सम आए, ये तो हो गया one upon n minus one से छोटा और एक बड़ी हो गया उसका, ऐसा एलिमेंट चूज करना है इसी में से, इन्हीं में से, कि जो दोनों का सम आए वो ज़्यादा हो one upon n minus one से, ठीक है। ये ये लेमा है, ये मतलब लेमा मतलब है कि वैलिड होगा, ये ये वैलिड कथन है, उसके बेस पे हमें ये चूज करना है। पी आई एक ऐसा, इसमें से एक, एक ऐसी प्रोबेबिलिटी वाली वैल्यू लेनी है कि जिसको सम करें पीजे के साथ तो वो ज़्यादा हो जाए one upon n minus one से। देखिए इसमें क्या है, आ, इसको ये देखिए, ये जो पीजे वाला टर्म है, अगर अगर मान लीजिए ऐसा नहीं होता, एक एलिमेंट अगर one by n minus one से छोटा नहीं होगा तो होगा क्या, जब सबको सम करोगे, ठीक है, one upon n minus one plus one upon n minus one, ठीक है, ऐसे ऐसे सम करते चले जाओगे तो क्या होगा, वन से ज़्यादा हो जाएगा। अगर ये वैल्यू एक एलिमेंट आपका एन माइनस वन से छोटा नहीं रहेगा तो, समझ गए, तो हमारा वो इनवैलिड हो जाएगा ना, चूंकि प्रोबेबिलिटी का समेशन वन ही होता है, तो इसलिए एक एक वैल्यू ऐसी मिलेगी जो one upon n minus one से छोटा होगा। अब देखिए और स्टेप्स देख लीजिए।
पी के जो आएगा, आ, इसको तुमने हमने और अच्छे से लिखा है, एक और वेरिएबल ले लिया है। देखिए पी के इक्वल टू होगा one upon n minus one, उसी को ओपन कर लिए हैं, इसी इक्वेशन को ओपन कर लिया गया है, बट हमने सफिक्स में एक और वेरिएबल ले लिया है, जैसे वन टू, जैसे Q one K Q two K plus last में जाएगा क्यू एन माइनस वन और ये के। अब एन इक्वल टू थ्री के लिए देखिए थ्री पुट करिए तो वन बाई टू आएगा, यहाँ आएगा क्यू वन, ऐसे बोला जाएगा Q one K Q two K, इस तरह से। फिर एन इक्वल टू फोर के लिए इसमें फोर पुट कर दी, पुट कर दीजिए वन अपॉन थ्री, तो यहाँ हो जाएगा Q one K Q two K, तीन वैल्यू मिलेंगी ना यहाँ। अब ये जो ऊपर वाला टर्म है तीन तीन बार जा रहा है वन टू थ्री तक, समझ गए? अभी धीरे धीरे समझ में आ जाएगा। इसको हमने थोड़ा सा एक ग्राफ में टेबल फॉर्म में कर लिया ताकि हमें समझने में इजी हो। देखिए Q1 जो है इसको हमने तीन पार्ट इसका बनेगा। देखो जब n बराबर थ्री होगा मतलब तीन वैल्यू दी हुई है P1 P2 P3, तो दो इक्वेशन बनेंगी Q1 और Q2। जहां Q1 होगा ये वाल वन वाला जो होगा तो उसके तीन पार्ट होंगे Q1 1, Q1 2 और Q1 3, ये वाला। ऐसे Q2 के तीन पार्ट होंगे Q2 1, Q2 2, Q2 3। अब देखिए अब जो P1 आएगा वो इनको इनको सम करोगे और इनको ये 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 वाली लाइन आएगी P1 equal to, चाहे इधर कर लो two P one equal to Q one one Q two two, ऐसे P2 आएगा वन बाई टू, इनको इनको सम कर लो one by two Q Q one two Q two two. देखिए ये देखिए ये ये जो एलिमेंट है वो Q1 के तीन पार्ट हैं, ऐसे ये ये जो एलिमेंट है ये Q2 के तीन पार्ट हैं। तो अब ऐसे P3 क्या आएगा, इनको इनको जोड़ लो, ये Q13 और Q23 का समेशन उसका हाफ कर लो, या ऐसे कर सकते हो two into P three equal to Q one three plus Q two three. जहाँ Q1 है कैसे लिखा जाएगा, Q ये जो Q1 है ये ये इनको तीनों को एक कॉमा कॉमा लगा के लिख लो, ये Q1 के तीन पार्ट हो गए। ऐसे Q2 Q two one Q two two Q two three, ये Q2 के तीन पार्ट हो गए। मतलब Q1 ये, ये ऐसे जाएगा और ये Q2 ऐसे जा रहा है, और probability P1 P2 P3 हो गई। ऐसे n इक्वल टू फोर के लिए कर लीजिए, जब फोर दिया रहेगा तो P one, P two, P three चार वैल्यू दी रहेंगी, तो हमें कितनी इक्वेशन में डिस्ट्रीब्यूट करना है, क्यू वन, ये क्यू वन की इक्वेशन, ये क्यू टू और क्यू थ्री की। क्यू वन के चार वैल्यू होंगी, वैल्यू तो इतनी रहेगी जैसे P one, P two, P three, P four है, वैसे क्यू वन एक इक्वेशन हो गया, क्यू टू दूसरी इक्वेशन हो गई, क्यू थ्री तीसरी इक्वेशन हो गई, बट क्यू वन के चार एलिमेंट रहेंगे, Q one one, Q one two, Q one three, Q one four, ऐसे क्यू टू को Q two one, Q two two, Q two three, Q two four, ऐसे। अब इसको कैसे रिलेशन बनेगा, जैसे ऊपर हमने थ्री के लिए देखा था वैसे हमारा यहाँ आ जाएगा। तो ये मतलब क्यू वन का पहला, ये क्यू टू का पहला, क्यू थ्री का पहला, ये तीनों जोड़ लीजिए, ये इक्वल होगा थ्री इंटू पी वन, या P one equal to one by three Q one one, Q two one, Q three one, ऐसे ऐसे ये बन जाएगा। P one, P two, P two के लिए ये इनको ऐड कर लीजिए और इसको तीन से डिवाइड कर दीजिए। ऐसे पी थ्री ये तीनों ऐड कर लीजिए और इसको तीन से डिवाइड कर लीजिए। ऐसे पी फोर, पी फोर में ये, ये सारे ऐड कर लीजिए और तीन से डिवाइड कर दीजिए। तो लास्ट में जब हमारा इस, इस, इसमें डेटा निकल आएगा तो क्यू वन को ऐसे हम लिखेंगे, ये, ये जो बना है ये इन्हीं को बस लेना है, ये हमारा क्यू वन है। तो क्यू वन हो जाएगा पहली वैल्यू ये, फिर दूसरी वैल्यू ये, तीसरी वैल्यू ये, चौथी वैल्यू ये, तो ये सारी लिखी हुई हैं ये क्यू वन के लिए। फिर ऐसे क्यू टू के लिए ये सारी चीज़ें हमें उठानी है, ठीक है। क्यू थ्री के लिए ये कॉमा कॉमा लगा के लिखते जाएंगे तो ये हमारा डिस्ट्रीब्यूशन आ जाएगा। ये तो हमने टेबल फॉर्म में बस समझने के लिए है कि कैसे, अ, कैसे चीज़ें रिलेटेड हैं एक दूसरे से, समझ गए। अब निकालना कैसे है, अब हम पहला केस लेके चलेंगे थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन। थ्री पॉइंट मतलब ये वाला केस जब तीन वैल्यू पी की दी रही होंगी, पी वन, पी टू और पी थ्री, पी की तीन वैल्यू है। अब तीन वैल्यू ये दी हुई है, seven by sixteen, one by two और one by sixteen. Three point distribution है, seven by sixteen plus one by two plus one by sixteen, इनको ऐड करिए, seven plus eight plus one, seven plus one eight, eight plus eight sixteen by sixteen, तो ये आ गया वन ना। तो वही है कि प्रोबेबिलिटी को तो सम करोगे तो वन आना ही आना है, वो तो चेक करिए ना चेक करिए उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको हम डेसिमल में देखते हैं, सबसे छोटा कौन सा है, ये वाला। देखिए ये शॉर्टकट है, सबसे छोटा निकाल लीजिए और सबसे बड़ा निकाल लीजिए। तो इसमें सबसे बड़ा कौन सा है, पॉइंट फाइव, और सबसे छोटा कौन सा, ये। इससे थोड़ा जल्दी आ जाता है। वैसे तो ऐसा कुछ नहीं है, वैसे जैसे इसमें जो दिया हुआ है रूल कि हम ऐसा एलिमेंट चूज करेंगे जो वन बाई, चूंकि तीन एलिमेंट हैं तो one by N minus one two, one by two से छोटा हो, मतलब पॉइंट फाइव से छोटा, पॉइंट फाइव से छोटा ये भी है और ये भी है, तो इसमें कोई भी चूज कर सकते हो, ठीक है। तो एक कोई चूज कर लिया हमने, ये चूज कर लिया, ये वाला। अब इसमें ऐसा कोई एलिमेंट ऐड करेंगे, चाहे ये ऐड करो चाहे ये ऐड करो, कि समेशन जो है वन बाई टू से ज़्यादा हो जाए रूल के हिसाब से। तो इसमें सबसे अच्छा तरीका है कि सबसे मिनिमम वाला उठा लो, ठीक है, ये, और मैक्सिमम वाला उठा लो। इससे आपका आ, मतलब ये शॉर्टकट में हम लोग यूज करते हैं। तो हमने ये ले लिया, ये सबसे छोटा वाला ये और सबसे बड़ा ये ले लिया। जब दोनों को ऐड करोगे डेफिनेटली वन बाई टू से, ये कंडीशन हमारी बस फुलफिल होनी चाहिए, ये दोनों कंडीशन कि जो सबसे छोटा हो, मतलब जो भी आप चूज कर रहे हो वो वन बाई टू से लेस हो बस, और दोनों, और जो उसके साथ बड़ी चूज कर रहे हो उसको जब ऐड करो तो वन बाई टू से ज़्यादा हो जाए, ये वाली कंडीशन आपको बैठानी है, ये ये वाली कंडीशन। तो जनरली प्रैक्टिस में हम लोग सबसे लोएस्ट वाला ही लेके चलते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे कि कहीं गलती ना हो, ठीक है। तो अब वन बाई टू है और वन बाई सिक्सटीन है, तो डेफिनेटली एक वन बाई टू से ज़्यादा आ रहा है, तो ये दो वैल्यू हमने चूज किया है स्टार्ट में कि हमें इनको लेना है। मान लो इसको ले रहे हो तो इसको अगर लोगे तो इसमें इस केस में क्या हो रहा है, बड़ी के रूप में P one plus P three कर रहे हो तो एग्जैक्टली वन बाई टू आ रहा है, लेकिन हमें वन बाई टू से ज़्यादा चाहिए, तो ये इसके साथ ये वाला बड़ी तो वैलिड नहीं है। मतलब अगर one by six, one by sixteen और सेवन बाई सिक्सटीन ले रहे हो तो सेवन बाई सिक्सटीन वैलिड नहीं है, ये वाला एकदम सही बैठ रहा है, हाफ से ज़्यादा हो रहा है दोनों का समेशन। तो अब हमें Q1 के वैल्यू निकालनी है कि इनके तीनों एलिमेंट क्या होंगे, Q2 के तीनों एलिमेंट क्या होंगे, और ये कंडीशन तो आपको पता ही है कैसे होता है, अभी जो डेरिवेशन देखे थे। तो ये अब जो Q1 है, चूंकि इसमें तीन वैल्यू होंगी तो उसमें हमने बताया था कि ना मैक्सिमम दो नॉन जीरो होंगे, बाकी जीरो, मैक्सिमम दो नॉन जीरो होंगे, बाकी जीरो। आगे देखिए, इसको इस टेबल से देखा जाए तो ज़्यादा समझ में आएगा। आ, इस टेबल से देखिए, पहले यहाँ समझ लीजिए, हमने हमने चूज किया था P2 और P3, फिर से यहाँ बना लेते हैं।
देखिए हमने वन बाई सिक्सटीन चूज किया। अब इसको इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करना है, one two seven by sixteen और वन बाई टू और वन बाई सिक्सटीन। तो इन दोनों में हमने ये चूज किया था, ये चूज किया था, सबसे छोटा कौन था, ये था। तो जब डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो ये इस वाले की वैल्यू जो है निकालनी होगी और इसके सामने जितने भी होंगे जीरो हो जाएंगे। क्योंकि ये दोनों चूज किए हैं तो बाकी इधर में ये वाला जीरो हो जाएगा, तो ये वाली वैल्यू जाएगी। अब देखिए वन बाई सिक्सटीन जो होगा, this plus this upon three, three नहीं अपॉन टू, तो one upon two this plus this, मतलब इसको मान लीजिए स्टार और प्लस जीरो, तो स्टार की वैल्यू क्या आ जाएगी टू बाई सिक्सटीन, तो यहाँ से आ जाएगा टू बाई सिक्सटीन, ये वाली वैल्यू, समझ गए। मतलब अगर इसको x मान लीजिए तो x इक्वल टू हो गया टू बाई सिक्सटीन। अब इसका फॉर्मूला ये, ये कैसे निकलेगा, one minus two by sixteen, तो ये आ गया सिक्सटीन माइनस टू कितना हो गया फोर्टीन बाई सिक्सटीन, तो ये आ गया सेवन बाई एट, तो ये आ गया। बाकी ये एलिमेंट कैसे निकलेगा, चूंकि ये प्लस ये, ये वैल्यू और प्लस ये वैल्यू दोनों को सम करोगे तो ये आता है टू इंटू पी वन, तो चूंकि ये जीरो है तो ये वैल्यू जो आएगी सीधे सीधे two into seven by sixteen आ जाएगा। और ये और ये, ये तीनों क्या हैं, तीनों वन होते हैं, this plus this plus this, तो ये एक जीरो है, तो ये वाला डेफिनेटली दो ही एलिमेंट निकालने होते हैं, बाकी तो सारे जीरो होंगे, तो ये एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट होते हैं। तो वन माइनस चौदह फोर्टीन बाई सिक्सटीन, तो ये आ जाएगा टू बाई सिक्सटीन, तो वन बाई एट। तो ये सारी वैल्यू देखिए आ गई, ये जीरो हो गई, ये सेवन बाई एट हो गई, ये सेवन बाई एट हो गई, ये वन बाई एट। इसको सॉल्व कर लोगे तो वन बाई एट आ जाएगा, ये वन बाई एट हो गया और ये जीरो हो गया। तो यही चीज़ यहाँ लिखी हुई है आंसर में कि Q1 की वैल्यू जो आ रही है इसको आंसर इस फॉर्म में लिखना, मतलब ये, ये हमारी Q1 हो जाएगी। तो Q1 क्या हो गई, जीरो, उसके बाद सेवन बाई एट और one by eight, zero seven by eight one by eight, तो zero seven by eight one by eight he Q one होगी। क्यू टू क्या हो गई, Q two seven by eight one by eight, और ये, ये पूरा लेना है ना क्यू टू के लिए, seven by eight one by eight और जीरो, तो seven by eight one by eight और जीरो। कंडीशन क्या लगी है ये भी देख लिया जाए। कंडीशन क्या लगी है कि ये वैल्यू जो होगी इनका, इनका समेशन इस एलिमेंट का उसका हाफ, मतलब ये समझिए Two into P one equal to Q one one plus Q two one, ये ऐसे two into P two equal to Q one two plus Q two two, two into P three equal to Q one three plus Q two three, ये कंडीशन है। तो एक, एक जनरल लिख दिया, एक इक्वेशन लिख दी कि इस तरह होगा। तो ये तो मैंने फटाफट शॉर्टकट से निकाल लिया है। शॉर्टकट मतलब आपकी प्रैक्टिस है, तो इसी टेबल में ही डायरेक्ट आप कर सकते हो। थ्री पॉइंट के लिए ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, जैसे मेथड बताया है वही करना है। सबसे छोटा वाला चूज कर लो, इसके सामने वाला क्या हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई कर दो टू से, अगर थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन है तो ये आ जाएगा, ये आ गया। इधर वाले इसके सारे इधर वाले सब जीरो होंगे, ठीक। इसके, इसके इस वर्टिकल में जब चलोगे कॉलम में, तो अब ये इसका बड़ी ये है, बड़ी माने जस्ट सहायक, तो ये हो जाएगा वन बाई एट का कॉम्प्लीमेंट, तो one minus one by eight, ठीक है, two by eight, seven by eight, और ये बाकी, बाकी जो एलिमेंट होंगे जीरो होंगे, क्योंकि दो ही निकालने हैं, बाकी दो ही होते हैं नॉन, मैक्सिमम दो नॉन, नॉन जीरो होते हैं, बाकी जीरो होते हैं, और बाकी इसके बेस पे ये वाले निकल आएंगे, ओके, इस तरह से। तो वही सब चीज़ें मैंने यहाँ एक्सप्लेनेशन में रखी हुई है। मतलब पहले मैंने डायरेक्ट बेसिक जो मेथड्स हैं थ्योरेटिकल, उस वे में हमने निकाला है कि पी थ्री, पी थ्री होता है one by two Q one three plus Q two three, तो वन बाई सिक्सटीन हुआ, तो one upon two Q one three. अब क्यू टू थ्री को जीरो ले लेंगे क्योंकि ये सबसे छोटा वाला है, तो उसके केस में, उस केस में एक दो, तो ये वन बाई सिक्सटीन वाला ये था, तो सारा डिस्ट्रीब्यूशन इसी में होगा, तो इसके इधर वाले सारे सब जीरो हो जाएंगे, ठीक है। तो यही वाला चीज़ है जो सबसे, जो हमने फर्स्ट चूज किया है, उस, उस केस में सारा डिस्ट्रीब्यूशन इसमें होगा, वन टू अगर लिया जाए तो इसमें होगा, तो बाकी ये इसलिए इसको जीरो ले लिया, तो क्यू वन थ्री आ गया, ये वाला एलिमेंट आपका वन बाई एट। अगेन ऐसे, अब चूंकि Q one has non zero entries point two and three at होगा यहाँ, नॉन जीरो एंट्रीज एट होगा यहाँ, at point two and three, two and three कौन होगा, ये और ये, क्योंकि इसका बड़ी आपने टू बाई सोलह सीक्वेंस वही है ना, ये वाला दूसरा, दूसरी जो वैल्यू है, ये जो दूसरी प्रोबेबिलिटी है आपकी one by two, one by two यहाँ लिखी हुई है वन बाई टू, और पहली इसके ऊपर वाली one by seven by sixteen, तो इसका बड़ी ये लिए थे आपने ना बड़ी, तो बड़ी उसका क्या होगा वो अपोजिट, ठीक है। तो one minus one by eight करोगे तो ये सेवन बाई एट आ जाएगा।
तो यही लिखा हुआ है Q one has non zero entries at two and three, तो क्यू वन वन बाकी जो इसमें होंगे ये जीरो हो जाएगा, क्यू वन वन जीरो हो जाएगा, तो क्यू वन टू हो जाएगा one minus Q one three, वही सीधे उसका अपोजिट कर दीजिए, मतलब अपोजिट मतलब कॉम्प्लीमेंट, वन में से माइनस कर दीजिए। क्यू टू थ्री ये तो जीरो होगा क्योंकि हम स्टार्टिंग में एज्यूम करते हैं कि सारा डिस्ट्रीब्यूशन जस्ट उसके इस वाले में होगा, बाकी इसके इधर जो है इस वाले में नहीं होगा, सारा डिस्ट्रीब्यूशन इसमें होगा, तो क्यू टू थ्री जीरो हो जाएगा। ऐसे चूंकि ये जीरो है तो ये वाला क्या आ जाएगा इसका, आ, two into seven by sixteen, तो क्यू टू थ्री जीरो कर लिए। क्यू टू टू ऐसे भी निकाल सकते हो, पी के की इक्वेशन होती है ये, तो अब पी के के इक्वल टू टू के लिए पुट करो, मतलब हम दूसरे, आ, दूसरा वाला ये देख रहे हैं, ये वाला, ये वाला रो कंसीडर कर रहे हैं टू, तो one by two equal to one by two Q one two seven by eight plus Q two two, Q two two निकालना है तो क्यू टू टू वहाँ से आ जाएगा one by eight. Q two three zero है तो क्यू टू, क्यू टू मतलब क्यू टू का पहला एलिमेंट, तो one minus one by eight, इसमें भी वन से माइनस कर देना होता है, मतलब एक आ गया क्यू टू का तो दूसरा क्या हो जाएगा वन माइनस वो वाली जो एक आ चुकी है, ठीक है। तो ये बस आपको सीक्वेंसली लिख लेना है, Q one one, Q one two, Q one three, ऐसे क्यू टू का Q two one, Q two two, Q two three, तो ये आ गया। तो इसको हमने देखिए कैसे टेबल फॉर्म में हमने रखा है ये, तो ये बाकी ये कंडीशन हो गई, ये वैलिड होती है, ये वैलिड होनी चाहिए। अब देखो ये जीरो हो गया तो यहाँ जीरो लिख उठा, ये सेवन बाई एट हो गया, यहाँ सेवन बाई एट लिखा हुआ है, और ये वन बाई एट। तो इस तरह से लिखने के आंसर में ऐसे लिखोगे, ये वाली ऐसे, तो ये हो गई ये आपकी क्यू वन, ये क्यू वन हो गई, और क्यू टू ये वाली आपकी ऐसे, ये वाली जो आएंगी seven by eight, one by eight और जीरो, ये आपकी हो गई क्यू टू, और ये कंडीशन हो गई, ठीक है। तो इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। और हाँ एक चीज और है, जो क्यू वन आया है zero plus seven by eight plus one by eight, अब देखो सेवन बाई एट और वन बाई एट को जब ऐड करोगे zero plus seven by eight, इसमें सारे एलिमेंट का समेशन वन आएगा, ठीक है, इसमें सारे एलिमेंट का समेशन वन आएगा, ये भी एक कंडीशन है।
तो इस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन होता है, इस तरह से थ्री पॉइंट का डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे होता है। थ्री पॉइंट के केस में हमें दो इक्वेशन निकालनी पड़ेगी, Q1 और Q2। अब ऐसे हम सीखेंगे फोर पॉइंट का डिस्ट्रीब्यूशन। थोड़ा इसका, इसका भी हमने शॉर्टकट बनाया है ताकि और आसानी से कर लें। शॉर्टकट देखिए क्या है कि जो हमारा क्वेश्चन दिया हुआ था P, इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो ये थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन मतलब P की तीन वैल्यू है, seven by sixteen, one by two, one by sixteen. तो शॉर्टकट में क्या है, सबसे पहले हम सबसे छोटा वाला ले लेंगे और सबसे बड़ा वाला उसको अंडरलाइन कर लो, ये हमें मिल गया सबसे छोटा और सबसे बड़ा। तो अब इस जो टेबल बनेगा seven by sixteen, one by two, one by sixteen, ऐसे टेबल बना लो। तो ये हमें निकालनी है, ये क्यू वन की वैल्यू होंगी जो हमें निकालनी है ये वाली, ऐसे क्यू टू की वैल्यू होंगी जो हमें निकालनी है, ठीक है। कैसे निकलेगा देखिए, ये वैल्यू जो वैल्यू निकालनी होगी ये वाली हम x लिख रहे हैं, ये वैल्यू जो आएगी x, ये चूंकि सबसे स्मॉलेस्ट ये है वन बाई सिक्सटीन, तो इसको छोड़ करके इस वाले एलिमेंट को छोड़ करके इसके इधर जितने होंगे वो जीरो कर देना है। तो इसमें एक है तो इसको जीरो कर दिए। तो अब x जो होगा वो x सीधे सीधे हो जाएगा, चूंकि हमारा थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन है तो n minus one होता है two, two into one by sixteen, मतलब ये जो वैल्यू है इसी में दो से मल्टीप्लाई कर दो तो ये वैल्यू आ जाएगी। समझ में आया? तो क्या आया यहाँ वन बाई एट, यही तो लिखा हुआ है। तो ये हो गया आपका ये x वन बाई एट। ऐसे ये वाली जो वैल्यू होगी इसका बड़ी हमने लिया है सबसे हाईएस्ट वाला जीरो पॉइंट फाइव, तो यही दोनों लिए हैं हमने। तो इसके सामने जो वैल्यू होगी इस वैल्यू से निकलेगी, तो वन बाई एट है, तो one minus one by eight कितना होता है, one minus one by eight, तो eight minus one seven by eight, तो ये आ गया। ये कौन सी वैल्यू हो गई, ये वाली वैल्यू सेवन बाई एट, ठीक है, समझ में आया। इसको कॉम्प्लीमेंट कर देना है, वन से माइनस कर देना है, तो ये दोनों वैल्यू आ गई। बाकी देखो ये दो होते हैं जिनको हम लेके चलते हैं, बाकी इसके ऊपर जो है ये जीरो कर देना है, ठीक है। ये स्टार्टिंग का फर्स्ट फर्स्ट स्टेप है, क्या जीरो होगा और क्या नहीं होगा, तो इसको ठीक है, सबसे छोटा उसके जस्ट सामने वाले को निकालना है और इधर ये जीरो हो जाएगा, और इसका जो बड़ी है वो निकालना है, इसके ऊपर में इसमें ये सब जीरो हो जाएंगे। देखिए क्योंकि Q1 की जितनी भी वैल्यू होंगी केवल दो ही नॉन जीरो होगा, जो दो नॉन जीरो होंगे एक दूसरे का समेशन जिनका वन होगा, और बाकी जीरो कर दो, तो ये इसलिए ये जीरो हो गया। और इस केस में यहाँ क्या है कि ये सबसे छोटा है तो सारा डिस्ट्रीब्यूशन इस वाले में जाएगा, तो इसलिए Q2 बाकी होंगे वो Q23 ये वाली जो वैल्यू होगी वो जीरो होगी। अगला स्टेप है बाकी एलिमेंट निकालने हैं। अब देखिए बाकी एलिमेंट ये वाला कैसे निकलेगा, ये आपका सेवन बाई सिक्सटीन है, तो चूंकि ये प्लस ये होता है two into seven by sixteen, तो चूंकि ये जीरो है तो सीधे सीधे ये निकालने के लिए सेवन बाई सिक्सटीन में टू से मल्टीप्लाई कर दो तो ये आ गया सेवन बाई एट। अगला ये वन बाई एट जो आ रहा है इसको हमें कैसे निकलेगा, देखिए ये सेवन बाई एट है, चाहे यहाँ से निकाल लीजिए, आ, इस और, और जल्दी निकालना है तो देखिए सेवन बाई एट को वन से माइनस कर दीजिए, one minus seven by eight, तो ये आ गया वन बाई एट। ऐसे निकाल, अब देखिए seven by eight plus one by eight equal to होना चाहिए two into one by two, ठीक है, तो हो रहा है, आ रहा आराम से। मतलब मान लो ये निकालना है तो ऐसे भी निकाल सकते हो, two into one by two minus seven by eight, इससे भी निकल जाएगा, ठीक है। ये एलिमेंट यहाँ से ऐसे भी निकाल सकते हो, two into one by two minus seven by eight, तो ये हो गया one minus seven by eight, तो eight minus seven by eight one by eight, ठीक है, इस तरह से। अदरवाइज ऊपर तो पता ही है एक, तो इसको वन माइनस से कर दो। अब क्या हमारा सारा आ गया, सारी वैल्यू आ गई, तो Q1 ये हो गया zero seven by eight one by eight, Q two हो गया ये सेवन बाई एट और वन बाई एट और जीरो। अब देखिए क्रॉस चेक कर लो, Q1 के जो तीनों वैल्यू आई हैं उनका समेशन वन होना चाहिए, zero plus seven by eight plus one by eight, क्या ये वन है? Definitely seven plus one eight by eight ये वन आ गया, ठीक है, ये सही है। दूसरा इसको चेक करो, Q2 जो आया है उनके सारे एलिमेंट का समेशन वन होना चाहिए, seven by eight plus one by eight plus zero, क्या वन आ रहा है? ठीक है, वन है, यहाँ भी वन है। बाकी और कंडीशन क्या है और जो चेक करना है, P1, P1 क्या है, seven by sixteen into two, ये प्लस ये जोड़ो, zero plus seven by eight, ये आना चाहिए, क्या आ रहा है, टू एट जा सिक्सटीन, सेवन बाई एट, ये सही है, ये कंडीशन आनी चाहिए ना। ऐसे ऐसे इसको जोड़ो, Seven by eight plus one by eight ये इक्वल होगा two into P two, P two क्या है वन बाई टू, तो ये वन आ गया, यहाँ आ रहा है वन ना, ये भी वन आ गया, L H S R H S same है तो ये भी ठीक है। Third one by eight plus zero ये होना चाहिए two into one by sixteen आ रहा ना, वन बाई सिक्सटीन करोगे तो वन बाई एट आ गया, तो L H S R H S same है। तो इस तरह से हमारा क्यू वन जो निकला वो सही है, क्यू टू जो निकला वो सही है। तो इस तरह से हमने थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं और आंसर को क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन उतना डिफिकल्ट नहीं है। अब आगे हम चलेंगे फोर पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब फोर पॉइंट दिया हुआ पी की, चार प्रोबेबिलिटी दी हुई है। अब देखते हैं कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा। फोर पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन, पी की चार वैल्यू दी हुई है, अब सारे के ऐड करोगे तो क्या आएगा, seven by sixteen plus one by four, मतलब four by sixteen plus one by eight, two by sixteen plus three by sixteen. Add करो क्या आएगा ऐड करने के बाद, sixteen, seven plus four plus two plus three, सोलह बाई सोलह, तो आ गया वन ना। डेफिनेटली चूंकि प्रोबेबिलिटी है ना तो सब सारा सम वो नहीं आना है, तो क्रॉस चेक करना हो क्रॉस चेक कर लो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें हमने सबसे छोटा चूज कर लिया, चूंकि शॉर्टकट में भी हम ऐसे ही करते हैं इसलिए हम यहाँ सबसे छोटा चूज कर लो और सबसे बड़ा चूज कर लो, ठीक है। सारी प्रॉब्लम आपका पहला स्टे, स्टेप वाला वहीं से सॉल्व हो जाएगा। सबसे छोटा जो चूज करोगे डेफिनेटली वो वन बाई थ्री से छोटा होगा, ये भी काम हो गया। और सबसे बड़ा जो उसका बड़ी चूज करोगे, अगर बड़ा वाला चूज करोगे तो जब इसको और इसको जोड़ोगे, मतलब seven by sixteen plus one by eight, तो seven plus two by sixteen, nine by sixteen, ये डेफिनेटली वन बाई थ्री से ज़्यादा होगा। अगर इस तरह चलोगे कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। अब देखो पहला स्टेप में हमने ले लिया वन और थ्री, जो वही जो हाईलाइट किया है वही टेक्निक बताया कैसे निकाला गया है। तो ये अगेन हम यहाँ आगे बढ़ रहे हैं अब उसके।
आप देख लीजिए यहाँ से, ये जो हमने थ्योरी बताई थी उस वे में निकाला गया है, अदरवाइज ये एक्सप्लेनेशन यहाँ दिया हुआ है। अब आगे चलिए, ऐसे हम टेबल बना लेंगे, चूंकि पी फोर पॉइंट दिया हुआ तो, तो हमें तीन इक्वेशन मिलेगी। एन इक्वल टू फोर है तो एन माइनस वन क्या आ जाएगा, थ्री, एन माइनस वन आएगा थ्री। तो तीन इक्वेशन मिलेगी, क्यू वन की, क्यू टू की, क्यू थ्री की। जो क्यू वन ऐसे जाएगा, क्यू टू ऐसे जाएगा और क्यू थ्री ऐसे जाएगा। तो अब देखो हमने, हमने क्या चूज किया, सबसे छोटा वाला कौन सा है, ये, और उसका बड़ी जो है सबसे बड़ा वाला ये, ठीक है। तो ये दोनों एलिमेंट नॉन जीरो होंगे, जिनमें कुछ नहीं लिखा हुआ, नॉन जीरो है। बाकी इसमें चार एलिमेंट है ना, इसमें चारों में बाकी जो है ये और ये छोड़ के, जिनको ये और ये छोड़ करके, तो ये आपका जीरो हो गया और ये जीरो हो गया। ये चूंकि सबसे छोटा है, स्मॉलेस्ट है, ठीक है, तो इसके सामने ये वाला और ये वाला ये भी जीरो हो जाएंगे। ये रो, इसके रो में केवल एक एलिमेंट नॉन जीरो होगा, ये नॉन जीरो हो गया, नॉन जीरो हो गया। इस रो में ये एलिमेंट जीरो, ये एलिमेंट जीरो, ठीक है। ऐसा क्यों है? क्योंकि सारा डिस्ट्रीब्यूशन अब हमें इसी में करना है। ओके, अब आगे चलिए, स्टेप नंबर टू, हम जैसा कि जानते हैं इसका समेशन, इसका समेशन और इसका समेशन, ये हो गया three into P one, this plus this plus this, मतलब ये डबल डबल मार्क कर दे रहे हैं, डबल टिक कर रहे हैं, ये प्लस ये प्लस ये, ये हो जाएगा थ्री इंटू पी टू, क्योंकि अब हमारा एन माइनस वन हो गया फोर माइनस वन, तो यहाँ थ्री लेके चलेंगे। मतलब अगर चार वैल्यू दी हुई है तो जो मल्टीप्लाई होगा three into P two equal to हो जाएगा ये वैल्यू प्लस ये वैल्यू प्लस ये वैल्यू, ऐसे थ्री इंटू पी थ्री हो जाएगा ये वैल्यू प्लस ये वैल्यू प्लस ये value, three into P four हो जाएगा ये वैल्यू प्लस ये वैल्यू, ये वैल्यू प्लस ये वैल्यू प्लस ये वैल्यू। ओके, अब आगे चलिए देखते हैं कैसे निकलेगा। अब इसमें देखिए ये वैल्यू तो जीरो है, ये जीरो है, तो डेफिनेटली ये जो x होगा ये वाला, इसको कहते हैं क्यू वन थ्री, ये क्या निकलेगा three into one by eight. समझ में आया? क्योंकि ये तो जीरो है ना, three P three equal to होता है Q one three plus Q two three plus Q three three, मतलब तीसरे का तीसरा, दूसरे का तीसरे नंबर वाला, पहले का तीसरे नंबर वाला। तो ये तो हमें निकालना है, तो क्यू वन थ्री पता नहीं है, ये जीरो है, ये जीरो है, तो ये थ्री इंटू पी थ्री यहाँ से आ गया ना, तो इसलिए क्यू वन थ्री हो जाएगा थ्री इंटू पी थ्री, तो three by eight, P three one by eight है, तो ये आ गया थ्री बाई एट। तो जब ये थ्री बाई एट हो गया, इस पूरे में चार वैल्यू हैं जिसमें दो वैल्यू तो जीरो हैं, तो एक वैल्यू थ्री बाई एट है, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी one minus three by eight, तो ये हो जाएगा one minus three by eight, five by eight, ऐसे निकाला जाता है। तो ये पूरा आपका क्यू वन तो आ गया, पहला फाइव बाई एट, दूसरा जीरो, तीसरा थ्री बाई एट, चौथा जीरो। ये जो मैंने हमने यहाँ किया है वो आपका यहाँ लिखा हुआ है, देख सकते हैं। फाइव थ्री बाई एट आया ये वाला, और उसका वन माइनस कर दिए तो फाइव बाई एट आ गया। तो ये तो आ गया। बाकी अब हमें ये सब निकालने हैं, ये वाले, ये वाले, ये वाले, ये वाले, ये वाले और ये वाले, इतने निकालने हैं। इस अब इसको क्या करेंगे, ये जो हमारा केस है, हमारे पास कितनी वैल्यू है, फोर पॉइंट को डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो जिसमें हमें क्यू वन मिल चुका है। अब हम क्या करेंगे, इस फोर पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन को कर देंगे थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट। कैसे करोगे, देखो seven by sixteen minus five by eight into three, ये three sorry three into seven by sixteen minus five by eight, three into one by four minus zero, three into one by eight minus three by eight, three into three by sixteen minus zero. मतलब ये इस जो पी वन है, पी टू है, पी थ्री है, पी फोर, उसमें थे सब में थ्री से मल्टीप्लाई कर दो उसकी वैल्यू में, three P one, three P two, three P three, three P four, और ये जो क्यू वन के पहला एलिमेंट है सीक्वेंसली रिस्पेक्टिवली माइनस कर दो। यहाँ देखो क्या आ रहा है, सेवन थ्री जा, सॉरी फाइव बाई एट्टीन क्यों लिखे हैं, फाइव बाई एट होगा, इक्कीस माइनस सोलह बाई सोलह, तो ये आ गया, यहाँ से आ जाएगा फाइव बाई सिक्सटीन, ये आ गया थ्री बाई फोर, ये आया जीरो, ये आया नाइन बाई सिक्सटीन। समझ में आ गया? तो हमें ऐसा क्यों करते हैं, हम थ्री पॉइंट में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, चार वैल्यू हैं, हमने थ्री वैल्यू कर दिया, मतलब एक और एलिमेंट हमने इसमें से, इस प्रोबेबिलिटी में से हमने थ्री पॉइंट में कर दिया, एक वैल्यू को सीधे सीधे जीरो कर दिया, तो देखो ये वाला जीरो हो गया। ठीक है, अब इनको जब सम करोगे फाइव बाई हमें क्या मिला, five by sixteen comma three by four comma zero comma nine by sixteen. अब इनको जोड़ो, इनको अगर जोड़ोगे तो क्या आएगा, इनको अगर जोड़ोगे तो आपका समेशन दो आएगा। करिए देखिए क्या आ रहा है, सिक्सटीन आया ना, फाइव प्लस कितना आया, बारह पाँच सत्रह, सत्रह नौ छब्बीस, क्या गड़बड़ हो रहा है, सॉरी यहाँ गड़बड़ हुआ है, यहाँ ग्यारह बटे सोलह आएगा। देखो दो से मल्टीप्लाई की ना, दस बाई सोलह, तो यहाँ eleven by sixteen, eleven plus फिर से कर लेते हैं, इसको करोगे तो इलेवन प्लस क्या आया इसका समेशन, बारह और ग्यारह, ग्यारह ग्यारह बाईस एक तेईस, तेईस और नौ बत्तीस, बत्तीस बाई सोलह, तो आया दो, ठीक है। तो इनको जब सम कर रहे हो तो दो आ रहा है, तो फिर इस एलिमेंट को दो से और डिवाइड कर दो, क्योंकि हमें सम वन बनाना है ना, वो समझ में आ जाएगा क्यों कर रहे हो, ठीक है। इन पूरे एलिमेंट को जो फाइनली डिस्ट्रीब्यूशन का आएगा इनको और दो से डिवाइड कर दो। तो अब हमारा ये जो है पहला आ गया eleven by thirty two, three by eight, ये आ गया जीरो बाई जीरो, ये नाइन बाई थर्टी टू। तो जो फाइनल डिस्ट्रीब्यूशन आया, देखो ये सारे स्टेप यहाँ किए हुए हैं, इसको चाहें तो इरेज कर सकते हैं, चलो रहने दो। पी वन होता है ये, ठीक है, तो इसमें बैठाया मैंने, निकाल लिया ये eleven by sixteen, three by four, ये जीरो, ये नाइन बाई सिक्सटीन। इनको सम करो, इनका समेशन आ रहा है दो। तो so to convert four point distribution into three point distribution we have to divide equation two by two. ये जो वैल्यू आई है उनको टू से और डिवाइड कर दो।
समझ में आया? तो फाइनल जो 3 पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन आया, तो पहला क्या था इलेवन बाई सिक्सटीन, तो इलेवन बाई थर्टी टू, और ये थ्री बाई एट, ये जीरो, ये नाइन बाई थर्टी टू। जैसे नाइन बाई सिक्सटीन है तो दो से और डिवाइड करो तो ये आ गया nine by thirty two. Direct ये फार्मूला याद कर लो, कोई दिक्कत नहीं। Three P minus Q one upon two, ये देखिए थ्री पी मतलब ये जो सारे हैं इसमें थ्री से मल्टीप्लाई कर दो और इससे माइनस कर दो और अपॉन टू कर दो, तो वही चीज़ है जो हमने मैथमेटिकली किया है उसी को फार्मूले के फॉर्म में। ये तो हम करे किए ही हैं three P minus Q one, और टू से बाद में हमने डिवाइड ही किया है तो यहाँ फार्मूले में ही हमने रख दिया। समझ में आया? <coughs> Sorry, this my three P one minus, इसको क्यू वन मान लो, ये वाले को क्यू वन वन को क्यू वन लिख दो या Q one one Q one one लिख सकते हो, five by eight, three P one minus five by eight upon two, तो ये पहला एलिमेंट आ गया, ये आपका इलेवन बाई थर्टी टू, ऐसे थ्री बाई एट, ऐसे जीरो, ऐसे नाइन बाई थर्टी टू। तो ऐसे शॉर्टकट से भी याद कर सकते हो, ये फार्मूला इससे आ गया। ओके, तो इसको हमने नया नाम दे दिया ये। तो अब इसको अब समझ लीजिए ये थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन का केस हो गया। जैसे अब हमें कोई ऐसे न्यूमेरिकल दिया हुआ है कि P की वैल्यू है इलेवन बाई थर्टी टू, ये थ्री बाई एट, ये zero, nine by thirty two. अब इसको हमें थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन को केस की तरह सॉल्व करना है, तो हमने अलग कर लिया, जो जीरो है उसको छोड़ करके eleven by thirty two, three by eight और नाइन बाई थर्टी टू ले करके हम एक अलग क्वेश्चन मान के इसको सॉल्व करेंगे। तो इसको हमने सेपरेट कर लिया। एक तो जीरो हो गया ना, वो जीरो था उसको छोड़ दो, ये एक नया न्यूमेरिकल मान के इसको सॉल्व करो। कैसे करोगे? अब थ्री पॉइंट के लिए हमने बताया था, सबसे छोटा चूज करो पॉइंट टू एट, सबसे बड़ा पॉइंट थ्री सेवन, सबसे छोटा जो होगा वो डेफिनेटली वन बाई टू से, चूंकि यहाँ n इक्वल टू थ्री है तो n माइनस वन हो जाएगा टू, थ्री माइनस वन तो आ गया ना टू। तो अब वन बाई टू से कंपेयर करेंगे तो डेफिनेटली जो सबसे छोटा होगा, एक एलिमेंट तो वन बाई टू से छोटा ही होगा, तो इसमें सबसे छोटा चूज कर लीजिए पॉइंट टू एट, सबसे बड़ा point three seven, point two eight point three seven का जो सम आएगा वन बाई टू से ज़्यादा होगा डेफिनेटली। तो अब इस तरह से हमने टेबल बनाते हैं ना, थ्री जब थ्री पॉइंट का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे तो दो इक्वेशन बनती है क्यू वन और क्यू टू की। बस अब ये देखिए हमारा सबसे छोटा ये है, उसका बड़ी हमने ये ले लिया, उसके साथ जो ऐड करेंगे तो इन दोनों एलिमेंट ये नॉन जीरो होंगे, बाकी इसमें जो भी बचा जीरो, क्योंकि सबसे छोटा ये है नाइन बाई थर्टी टू, तो इसके इधर वाला ये जीरो आ जाएगा, तो ये जीरो। अब ये जो एलिमेंट है ये कैसे आया, चूंकि एन माइनस वन क्या आ रहा है टू, तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, two into nine by thirty two आ जाएगा ये वाला एलिमेंट, तो टू से सिक्सटीन, नाइन बाई सिक्सटीन, तो ये एलिमेंट आ गया। ये एलिमेंट क्या आएगा, ये एलिमेंट आएगा वन माइनस ये वाला एलिमेंट नाइन बाई सिक्सटीन, तो sixteen minus nine by sixteen, सेवन बाई सिक्सटीन, तो सेवन बाई सिक्सटीन आ गया। और ये जीरो है ही, ये जीरो है। आगे देखते हैं अगले स्टेप में, एक ही स्टेप में क्यों देखा जाए। बाकी ये निकाल लें हैं, ये जो डबल क्वेश्चन मार्क लगा है ये निकाल लें। तो ये चूंकि ये जीरो है तो इसमें टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये वाला एलिमेंट आ गया two into eleven by thirty two, तो इलेवन बाई सिक्सटीन। और ये एलिमेंट कैसे आएगा, चूंकि इस पूरे में, इस पूरे में तीनों का सम वन होता है और एक तो जीरो है ही, तो ये प्लस ये वन होंगे, तो ये वाला एलिमेंट जिस पे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, क्वेश्चन मार्क इक्वल टू हो जाएगा one minus eleven by sixteen, ये वाला एलिमेंट से माइनस कर दो, वन माइनस ये वाला एलिमेंट, तो sixteen minus eleven by sixteen, five by sixteen, तो ये आ गया। सारा स्टेप जो मैंने यहाँ दिखाया वो यहाँ आपका प्रॉपर किया हुआ है। थ्री बाई एट होता है, वन बाई टू, ऐसे भी कर सकते हो। जैसे थ्री बाई एट जो होता है ये होता है सेवन बाई सिक्सटीन प्लस ये वाली वैल्यू, ये प्लस ये थ्री बाई एट होता है, sorry one by two into bracket में seven by sixteen plus question mark, question mark यहाँ से निकल आएगा, ये आ गया। डबल क्वेश्चन मार्क कैसे निकलेगा, उसका अपोजिट कर दीजिए, one minus five by sixteen, eleven by sixteen. तो अब इसमें फिल कर लीजिए, इस टेबल में भर लीजिए। ये जीरो निकाल ही चुके थे, ये सेवन बाई सिक्सटीन, ये नाइन बाई सिक्सटीन, ये इलेवन बाई सिक्सटीन, ये फाइव बाई सिक्सटीन आया, ये जीरो आया, तो आ गया क्यू वन, ये क्यू टू, ये, ठीक है। इस तरह से आ गया क्यू वन और क्यू टू। तो अब इन वैल्यू को हमें जो हमारा फोर पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन का न्यूमेरिकल था उसमें फीड करना है, समझ गए। तो इसको कहीं नोट कर लो, क्या था, zero, seven by sixteen, nine by sixteen. अब आइए ऊपर, ये तो इसी में भरो ये। अब देखिए ये, ये डेटा हमारा हो गया जीरो, सेवन बाई सिक्सटीन, जो ये है उसको नहीं टच किए हैं सेकंड, और नाइन बाई सिक्सटीन। देखिए इसके आंसर को देखिए, zero, seven by sixteen, nine by sixteen, sorry ये, ये यहाँ है zero, seven by sixteen, nine by sixteen, तो इसको मैंने लिख दिया यहाँ जीरो, सेवन बाई सिक्सटीन और नाइन बाई सिक्सटीन। चूंकि ये तो पहले से ही जीरो है ना, ये देखो इस जगह हम भरेंगे क्योंकि इस जगह हमारा स्पेस है, उसको तो हमने रिप्लेस कर दिया था, उसको बार बार लेके नहीं चल रहे थे। ऐसे ये वाला कॉलम कैसे भराएगा, ये पहले जीरो है, मतलब उसी को सीधे सीधे लाके पेस्ट कर दो, जहां जगह है वहां भर दो वर्टिकली। Eleven by sixteen, five by sixteen और जीरो, ऊपर जाओ ऊपर जाओ, eleven by sixteen, five by sixteen, और ये वाला कॉलम में भरोगे जीरो, क्योंकि ये तो हमने लेफ्ट करके केस छोड़ के चल रहे हैं ना, क्योंकि ये जीरो है। तो ये यहाँ से हमारा आंसर आ गया Q1 हो जाएगा, फाइनल जो आंसर आएगा five by eight zero three by eight zero. दूसरा Q2 हो जाएगा zero seven by sixteen zero nine by sixteen. तीसरा हो जाएगा eleven by sixteen five by sixteen zero zero. इनको जोड़ो, इनको जोड़ो क्या आएगा, five by eight plus zero plus eleven by sixteen, ये आ रहा है ten plus eleven by sixteen, तो ग्यारह दस इक्कीस बटे सोलह। तो ये तीन तीन का मल्टीप्लाई है ना, थ्री इंटू पी वन, सात थ्री जा इक्कीस, तो ये हो गया थ्री इंटू पी वन, ये सही है। ऐसे ये वाले केस में seven by sixteen plus five by sixteen eleven by sixteen, ये three into one by four, three into one by four मतलब फोर बाई सॉरी सात है ना, सॉरी सात पाँच बारह आएगा, तो चार three by four, three by four आ रहा है, तो इसको ये हो गया थ्री इंटू पी टू ना, थ्री इंटू पी टू करोगे थ्री बाई फोर आएगा, ये भी सही है, ये हो गया थ्री इंटू पी टू। इस वाले में आओ, three by eight plus zero plus zero, तो ये हो गया थ्री बाई एट, ये हो गया three into P three, P three कितनी है वन बाई एट, तो three into one by eight, ये भी ठीक है। फोर्थ वाला आओ, this plus this plus this, nine by sixteen है ना, तो nine by sixteen equal to क्या हो रहा है, three into P four, three into three by sixteen, three into three by sixteen, nine by sixteen, ये भी सही है। तो इस तरह से हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन आया वो आंसर हमारा बिल्कुल सही है, पूरा सटीक बैठ रहा है। और क्यू वन जो आया five by eight plus three by eight, तो ये आ जाएगा one, seven by sixteen plus nine by sixteen, ये भी वन आ रहा है, eleven by sixteen plus five by sixteen plus zero plus zero, ये वन है। मतलब ये पूरा कॉलम वन होना चाहिए, डेफिनेटली वन ही आएगा क्योंकि एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट है, बाकी जीरो है। ऐसे ये क्यू टू वाला कॉलम पूरा वन आना चाहिए, ऐसे क्यू थ्री वाला कॉलम पूरा वन आना चाहिए। इस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन हमारा आ गया। तो हमने दो केस में लेके क्वेश्चन सॉल्व किया है। हम्म, यहाँ जो हमने थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन किया था, अब देखिए इसमें हमने केस वन लिया है जिसमें हमने सबसे छोटा और सबसे बड़ा लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमारा आंसर इंटरनल जो थ्री पॉइंट का आया ये, इसको यूज करेंगे तो अभी जो हमने समझाया वो आंसर हो जाएगा। अगर ऐसे देखें कि eleven by thirty two one by half से छोटा है, ऐसे भी कर सकते हैं, क्योंकि हमें कंडीशन बस यही देखनी है कि वन बाई टू से छोटा है कि नहीं। तो इसमें शायद दो एलिमेंट वन बाई टू से छोटे मिल जाते हैं। वन बाई टू कितना होगा, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव से छोटा, पॉइंट थ्री सेवन भी है, पॉइंट टू एट है और पॉइंट थ्री फोर है, पॉइंट फाइव से छोटे तीनों हैं। तो दूसरे इस वाले सेकंड केस में अगर मान लो कोई ऐसे जूम करके चल रहा है तो इलेवन बाई थर्टी टू ले लिया उसने, इलेवन बाई थर्टी टू मतलब पहला जो पॉइंट थ्री फोर आया था, भाई हमारे पास तीन थे ना, इलेवन बाई थर्टी टू और कितना था थ्री बाई एट था और नाइन बाई थर्टी टू था। तो ये इसकी वैल्यू थी जीरो पॉइंट थ्री फोर, इसकी वैल्यू थी जीरो पॉइंट थ्री सेवन, इसकी वैल्यू थी जीरो पॉइंट टू एट, ठीक है। तो हमने पहले वाले केस में ये और ये लेके चले थे, यहाँ इसको सबसे छोटा वाले को लिए थे, ऐसे भी ले सकते हैं, इसको भी ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है आंसर गड़बड़ आएगा, डिस्ट्रीब्यूशन अलग आएगा, बाकी सब कुछ वैलिड है, ठीक है। क्योंकि कंडीशन हमारी ये वाली होती है कि वन बाई टू से पहला जो लेंगे वन बाई टू से छोटा होना चाहिए, तो इलेवन बाई थर्टी टू भी वन बाई टू से छोटा है, इसमें जो बड़ी जोड़ेंगे उनका समेशन वन बाई टू से ज़्यादा होना चाहिए, तो बड़ी को इन्होंने थ्री बाई एट लिया है, तो थ्री बाई एट बड़ी जब जोड़ोगे तो point three, point three four और point three seven definitely point five से ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो ये, ये भी एक वैलिड, वैलिड केस में जा रहा है। देखिए कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, eleven by thirty two, three by eight, nine by thirty two. अब ये देखिए इलेवन बाई थर्टी टू हमारा इस वाले केस में हमारा ये है जो फर्स्ट लिए है, फर्स्ट एलिमेंट, और उससे जो बड़ा है थ्री बाई एट है, तो इसके इधर वाले ये सारा इसमें डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो इसको ब्लैंक अभी छोड़ रहे हैं, ये जीरो हो जाएगा। ऐसे इस, इस वर्टिकल में देखिए, चूँकि इनको इनको लेके चल रहे हैं, ये और ये, ये और ये हम लेके चल रहे हैं, तो इसके सामने वाला ये एलिमेंट जीरो हो जाएगा। ये एजम्पशन है, यहाँ से ही तो हमें लेके चलना है, ठीक है। अब ये चूंकि जीरो हो गया तो ये वैल्यू वैल्यू क्या होगी, दिस प्लस दिस होता है two into eleven by thirty two, तो definitely two into eleven by thirty two ये आ जाएगा। तो ये, ये वाला एलिमेंट आ गया, तो ये वाला एलिमेंट क्या आ जाएगा, one minus eleven two into eleven by thirty two ये आ गया। चूँकि ये जीरो है तो ये एलिमेंट क्या आ जाएगा, ये नाइन बाई थर्टी टू है, तो दिस प्लस दिस होता है two into nine by thirty two, तो two into nine by thirty two आ गया। ये जीरो है तो ये, ये तीनों का समेशन जो है वन आता है, तो ये वाली वैल्यू क्या आ जाएगी, एक तो पहले से ही जीरो है तो one minus two into nine by thirty two. Okay, सारा एलिमेंट आ गया।
इलेवन बाई सिक्सटीन, टू से डिवाइड कर दिए तो सिक्सटीन बाई सिक्सटीन आ जाएगा, सोलह आ जाएगा ना ये, और ये फाइव बाई सिक्सटीन, ये जीरो, ये जीरो, ये माइनस करोगे तो ये आ जाएगा सेवन बाई सिक्सटीन, ये नाइन बाई सिक्सटीन। तो अब क्यू वन की वैल्यू ये पूरी हो गई, क्यू टू की वैल्यू ये हो गई, ठीक है। आंसर में इसको भी यूज कर सकते हो। फिर केस थ्री देखते हैं। केस थ्री में हमने क्या लिया, हमने पॉइंट टू एट लिया फर्स्ट, और उसके साथ उसका बडी जो जोड़ रहे हैं ये इलेवन बाई थर्टी टू, चूँकि zero point three two three four और जीरो पॉइंट टू एट इनका भी समेसन आठ चार बारह ये आ रहा ना, इसलिए इसको ऐसे भी केसेस ऐसे भी कोई कर सकता है, कोई स्टूडेंट ऐसे भी ले सकता है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। मतलब जो सबसे पहला लेंगे वन बाई टू से छोटा होना चाहिए, उसके साथ जो बड़ी रहेगा वन बाई उसका समेसन वन बाई टू से ज़्यादा होनी चाहिए अगर एन थ्री है। अब इसकी टेबल ऐसे बनेगी, हमने क्या लिया है, हमने नाइन बाई थर्टी टू लिया है, ये लिया है, और उसका बडी कौन लिया है, इलेवन बाई थर्टी टू ये वाला लिया है। बाकी इस, इस वर्टिकल में ये नहीं यूज किए हो तो इसको ये जीरो कर दोगे इसके सामने। ये सबसे छोटा है इन दोनों में, इन दोनों में इलेवन बाई थर्टी टू और नाइन बाई थर्टी टू में छोटा कौन है ये, तो सारा इसमें डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो इसके सामने वाला ये जीरो रहेगा। आगे आइए, ये टेबल ये निकल आया है, ये सॉरी ये, ये टेबल बन गया है। अब इस टेबल में देखिए कैसे जा रहे हैं, ये एलिमेंट चूंकि जीरो है तो ये एलिमेंट क्या हो जाएगा, चूंकि एन थ्री है तो N minus three minus one two, two से मल्टीप्लाई कर दो, two into nine by thirty two, तो यहाँ आ गया, यहाँ क्या आया nine two into nine by thirty two, two सोलह बत्तीस, नाइन बाई सोलह, नाइन बाई सोलह आ गया। तो ये एलिमेंट क्या आ जाएगा, ये वाला एलिमेंट जो लिखा है इससे निकाल लो वन माइनस नाइन बाई सोलह, सात बाई सेवन बाई सिक्सटीन, ठीक है, ओके।
तो ये आ गया, ये जीरो है, ये जीरो है, तो ये वाला एलिमेंट क्या आ जाएगा, two into three by eight, ये वाला आ जाएगा two into three by eight. तो ऊपर ऊपर और नीचे दो से गुणा कर दो तो आठ दूनी सोलह और तीन दूनी छः दूनी बारह, बारह बाई सोलह, तो ये आ गया। ओके, तो ये एलिमेंट क्या आएगा, वन माइनस बारह बाई सोलह, वन माइनस बारह बाई सोलह, चार बाई सोलह। चाहे ऐसे कर सकते हो, ये निकालना है तो ये इसमें से इसको घटा दो, eleven by thirty two minus sorry two into this plus this upon two, ये दोनों का समेशन होगा two into eleven by thirty two, मतलब two into eleven by thirty two minus seven by sixteen, तो ये आ सकता है, इधर से ऐसे भी आ जाएगा। ठीक है, फार्मूला देख लीजिएगा, उससे फिट कर दीजिए। ये आ गया तीनों वैल्यू, तो ये तीनों वैल्यू हमारी निकल चुकी हैं। तो इसको बस ऐसे लिख दीजिए इस फॉर्म में, क्यू टू इसको इस फॉर्म में लिख दीजिए बस। अब जो फाइनल आंसर आंसर बनेगा वो कैसे लिखेगा, now we have now we have to use this solution, मतलब ये जो सॉल्यूशन आया है थ्री पॉइंट में कन्वर्ट करने के बाद इसको हमें फोर पॉइंट के लिए यूज करना है। तो फोर पॉइंट के लिए जो हमारी टेबल बनी हुई थी इसमें ये ये तो हमने निकाल लिया था ना, ये एलिमेंट मिसिंग थे, ये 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 और ये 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 मिसिंग थे, तो इसको हमें निकालना है। यही जो हमारा सोल्यूशन आया है इसी को इसमें बैठा देना है। तो हमने तीन केस से सॉल्व किया है, तो हमने यहाँ दूसरा वाला केस लेके आंसर लिख दिया है। यहाँ अभी जो ब्लैक पूरे कलर में दिख रहा है वो दूसरे केस को लेकर के लिखा है, तो दूसरे केस का आंसर आपका यहाँ है, दूसरे केस का आंसर ये है, ये वाला याद रख लीजिए, eleven by sixteen, five by sixteen, zero zero, seven by sixteen, nine by sixteen, ये वाला आंसर को यूज करना है। तो इस आंसर को, ये तो केस, हाँ केस टू का हमने आंसर लिख लिया है, ऐसा कुछ नहीं है, case one, case two, case three किसी को भी लिख लो। तो देखिए हमारा हमारा ये जो टेबल था ये चीज़ हमने पहले निकाल चुकी है, five by eight zero, three by eight zero, ये जीरो, सॉरी ये जीरो और ये जीरो। हमें कौन सा निकालना था, हमें ये निकालना है, ये निकालना है और ये निकालना है, ये निकालना था, ये निकालना था और ये निकालना था। जो हमारी वैल्यू आई है उसको, उसकी पहली वैल्यू हो जाएगी इलेवन बाई सिक्सटीन, ये फाइव बाई सिक्सटीन, और इसको यहाँ पुट करोगे क्योंकि इसको हम नेग्लेक्ट करके चल रहे थे तीसरी वाली लाइन को, ठीक है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं क्योंकि ये पहले आ चुका है। ये वाली जीरो, ये सेवन बाई सिक्सटीन और ये नाइन बाई सिक्सटीन। तो इस तरह से हमारा आंसर आ गया। ये पूरे अब एक, एक पूरा हमारा सेट भर गया है। अब हमारा ये फाइनल आंसर हो गया। तो five by eight Q one हो गया। ये ऊपर की टेबल देखिए, ये ऊपर की टेबल देखिए, ये five by eight zero three by eight zero, तो five by eight zero three by eight zero, उसके बाद eleven by sixteen five by sixteen zero zero, eleven by sixteen five by sixteen zero zero, उसके बाद zero seven by sixteen zero nine by sixteen, zero seven by sixteen zero nine by sixteen. ये हमारा आंसर आ गया। हमने तीन डिफरेंट केस से सॉल्व किया है। यहाँ जो हमने लिखा है आंसर दूसरे वाले केस को लिखा है, ऐसा नहीं है दोनों तीनों तीनों के आंसर डिफरेंट हैं और तीनों सोल्यूशन सही है तीनों केस के। मतलब अगर आप दूसरे केस का फिर यूज करोगे तो उससे ये डिस्ट्रीब्यूशन अलग अलग आएगा, वैल्यू अलग आएगी, लेकिन इक्वेशन वैलिड है तो वो भी सोल्यूशन सही है। ठीक है, अगर आंसर को वेरीफाई करना हो तो आप वेरीफाई कर सकते हो। ठीक है, वेरीफाई करिए, इन तीनों को ऐड कर दीजिए पहले एलिमेंट। देखिए ये ये ऐसे आंसर लिखा जाता है कि हमारा Q1 ये है, Q2 ये है, Q3 ये है। ठीक है, जहां Q1 का पहला एलिमेंट Q11 ऐसे लिख सकते हो, चूंकि सबके लिए है तो ये जनरल के लिए बस Q1 लिख दिया, मतलब Q1 का पहला, ये Q2 का पहला, Q3 का पहला, उसको तीन से डिवाइड करो तो ये आ जाएगा प्रोबेबिलिटी फर्स्ट वाली। ठीक है, वैल्यू चेक करिए, five by eight plus eleven by sixteen plus zero, ये क्या आ रहा है ten by sixteen plus eleven, दस और ग्यारह इक्कीस बटे सिक्सटीन, ये क्या आ रहा है थ्री इंटू पी वन आ रहा है कि नहीं। पी वन कितनी वैल्यू है, पी वन है सात बाई सोलह, सात बाई सोलह, तो सात त्रिक इक्कीस बाई सोलह, तो मतलब ये value three into P one को सेटिस्फाई कर रहा है, तो ये एलिमेंट सही है। ऐसे दूसरे के लिए आंसर चेक कर सकते हो। दूसरा कैसे चेक करोगे, जीरो प्लस फाइव बाई, दूसरा इसमें क्या है, ये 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 दूसरे कामा के बाद दूसरा वाला, zero plus five by sixteen plus seven by sixteen, ये हो जाएगा सात और पाँच बारह बाई सिक्सटीन। क्या ये थ्री इंटू पी टू है कि नहीं, three into P T P two की वैल्यू है एक बाई चार। क्वेश्चन में देखिए दूसरा एलिमेंट, तो थ्री बाई फोर, तो ये हो रहा है थ्री, इधर हम राइट हैंड साइड इधर चल रहे हैं, तो चार चौके सोलह, चार तीन बारह, ये आ रहा बारह बाई सिक्सटीन, तो ये भी वैलिड है, थ्री इंटू पी टू के बराबर हो रहा है ये तीनों समेशन। ठीक है, तीसरे में चलिए, तीसरा कैसे चेक करोगे, थ्री बाई एट जीरो, ये थ्री बाई एट जीरो और जीरो, तो ये आ गया थ्री बाई एट, तो तो इसमें हो सकता है क्या करना है, तीसरा वाला केस हमारा three by eight plus zero plus zero, तो ये आ गया थ्री बाई एट। क्या थ्री इंटू पी थ्री है, पी थ्री है वन बाई एट, तो definitely three into P three है, इसका मतलब ये केस भी सही है। लास्ट वाला case zero plus zero plus nine by sixteen, zero plus zero plus nine by sixteen, तो ये हो गया नाइन बाई सिक्सटीन। क्या थ्री इंटू पी फोर है, पी फोर की वैल्यू है थ्री बाई सिक्सटीन, तो definitely three into P four है। इस मतलब हमारा चारों केस सही है, ये, ये अलग और ये अलग और ये सेपरेटली ये वाले, इसको हमने चेक किया, ये चारों केस सही हैं, पूरा बैठ रहा है। और ये five by eight plus zero plus three by eight plus zero, इनका समेशन वन आ रहा है, eleven by sixteen plus five by sixteen plus zero plus zero, ये वन हो रहा है, zero plus seven by sixteen plus zero plus nine by sixteen, ये समेशन करोगे वन है। ये सारे केस हमारे साथ सेटिस्फाइड हो रहे हैं, आंसर हमारा बिल्कुल सही आया है। ठीक है, यहाँ ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। किसी एक मेथड से आप सॉल्व कर सकते हो, either case one, case two, case three, मतलब किसी एक केस को फोर पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन को थ्री पॉइंट में करना होगा और उसके बाद जो आंसर आया उसको फोर पॉइंट के लिए यूज कर लेना होगा। और दूसरा क्वेश्चन देखिए ऐसे दिया हुआ है, give a complete distribution P, a four point distribution as P one, P two, P three, P four are given. P की चार वैल्यू दी हुई है, जो प्रोबेबिलिटी है P one one by two, P two है one by four, P three है three by sixteen, P four है वन बाई सिक्सटीन गिवन हुआ है। तो इसको डिस्ट्रीब्यूशन निकालना है, ऐसे लिख लीजिए P one by two, one by four, three by sixteen, one by sixteen, इन सारों को जोड़ोगे डेफिनेटली प्रोबेबिलिटी है तो प्रोबेबिलिटी का सारा समेशन वन होता है। इसमें सबसे छोटा हमने उठा लिया ये और सबसे बड़े को अंडरलाइन कर दिया, इन्हीं दोनों को लेना है, ये और ये। बाकी ऐसे भी आप जनरल जो बेसिक उन्होंने डेफिनेशंस दिया उससे भी निकालोगे तो भी वही चीज़ आती है, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब ये हमारे जो जनरल उन्होंने थ्योरी दिया है उसमें ये सेट बैठ जाता है। अगर सबसे छोटा और सबसे बड़ा चुनोगे दोनों थ्योरी को सेटिस्फाई करता है, जो उन्होंने जो थ्योरी दी है सबसे फर्स्ट में हमने बताया था कि जो चूज करो वन बाई थ्री से छोटा होना चाहिए, चूँकि फोर एलिमेंट है ना, तो वन बाई थ्री क्या आ रहा है पॉइंट थ्री थ्री, तो हमारा देखो ये सबसे छोटा है पॉइंट थ्री से छोटा, और सबसे बड़ा जो ऐड करोगे one by two zero point five, वो जो है वन बाई थ्री से ज़्यादा होना चाहिए, तो डेफिनेटली पॉइंट फाइव ऑलरेडी ये है, इसमें zero point zero six two five add करोगे तो ये वन बाई थ्री मतलब पॉइंट थ्री से ज़्यादा हो जाएगा। तो ये फटाफट निकालने का तरीका है कि सबसे छोटा और सबसे बड़ा चूज कर लो बस। तो चूंकि अब ये देखिए ऐसे टेबल बना लीजिए, ये सारी प्रोबेबिलिटी एक ऑर्डर में लिख लीजिए, one by two, one by मतलब जैसे दिया हुआ वैसे one by two, one by four, three by sixteen, one by sixteen.
अब देखिए हमने कौन सा चूज किया है, हमने अंडरलाइन किसको किया था, वन बाई सिक्सटीन को और वन बाई टू को। तो ये एलिमेंट निकालना होगा, ये एलिमेंट निकालना होगा, ये एलिमेंट हमारे जीरो हो जाएंगे, ये एलिमेंट जीरो हो जाएंगे। ये सबसे छोटा है तो इसके इधर वाला ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। ये कैसे निकलेगा, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया। इसमें चूंकि एन माइनस वन आ जाएगा, N minus one, four minus one equal to three, चूँकि हमारे पास फोर एलिमेंट दिया हुआ है तो थ्री आ गया। तो ये वैल्यू आ जाएगी three into one by sixteen, तो ये वैल्यू आ जाएगी, ये वैल्यू आ जाएगी वन माइनस ये वैल्यू थ्री बाई सिक्सटीन, तो sixteen minus three by sixteen, तेरह by sixteen, thirteen by sixteen हो गया, ये आ गया। अब ये देखो, अब हमारे क्या, हमारे पास क्या बचा, ये क्वेश्चन मार्क, ये क्वेश्चन मार्क, ये निकालना है, ये निकालना है, ये निकालना है, और ये सब जो क्वेश्चन मार्क है वो निकालने हैं। अब हम क्या करेंगे, इस फोर पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन के केस को थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट कर देंगे। जैसे हमने अभी जो प्रॉब्लम देखी है फोर पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन का केस था। अब कैसे करोगे, थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट करने के लिए हमने बताया था ना, ये फार्मूला लगाओगे P minus three into Q one upon two. तो ऐसे सिंपल देखो, ये वन बाई टू है, सॉरी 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 यहाँ वन आएगा, वो मिनट फार्मूला गलत मैंने लिख दिया, थ्री, ये ये टू है। कैसे करोगे, थ्री इंटू पी, पी मतलब समझो फर्स्ट प्रोबेबिलिटी पी वन, ये जनरल लिखा हुआ है, इसके लिए पहला एलिमेंट जब निकालोगे तो three into P one, three into one by two minus ये thirteen by sixteen upon two, तो आ जाएगा फर्स्ट। ऐसे three into one by four minus ये जीरो अपॉन टू, ऐसे three into one by sixteen minus zero, सबके लिए ये फार्मूले में बैठा दो। तो जब सॉल्व करोगे तो क्या आ गया, ये तो सब निकालने का यहाँ दिया हुआ थ्री बाई सिक्सटीन और three by thirteen by sixteen और थ्री बाई सिक्सटीन कैसे आया है ये देख लीजिएगा। यहाँ से आ गया थ्री बाई सिक्सटीन, उसका अपोजिट कर दीजिए, अपोजिट मतलब वन माइनस, ये आ गया। अब देखिए ये सारा हमने डिफरेंस निकाला है, three into P one, three into P two, three into P three, three into P four minus Q one, Q one one, Q one का पहला, क्यू वन का दूसरा, क्यू वन का तीसरा, क्यू वन का चौथा, ये आया। इन चारों को जोड़ दीजिए, जोड़ने पे दो आया, फिर उनको दो से इक्वेशन टू को टू से डिवाइड कर लीजिए, या आप डायरेक्ट फार्मूला आप चूंकि जानते ही हैं, three into P minus Q one upon two, यही तो लिखा है, three into P one, P मतलब पहला प्रोबेबिलिटी, एक जनरल लिखा हुआ इक्वेशन, और ये क्यू वन, क्यू वन का पहला ये आया, और बाद में हम दो से डिवाइड कर ही रहे हैं, ये दो कहाँ से आया, बाद में दो से डिवाइड कर रहे हैं, तो ये फॉर्मूला हो गया निकालने का।
तो वही चीज़ है, यहाँ यहाँ बेसिक मेथड हमने यूज किया, to convert four point distribution into three point distribution we will divide equation two by two, two से डिवाइड कर लीजिए तो हमारा फोर ये आ गया। अब eleven by thirty two, three by eight, nine by thirty two, zero आ गया। ये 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 चार वैल्यू हमें मिल गई। अब अच्छा इसमें ये देखिए सबसे लास्ट वाला जीरो हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, हम हमें बस जो नॉन जीरो हैं उनको बस अलग कर लेना है। ये तीनों नॉन जीरो हैं, इनको अलग कर लीजिए, तीनों नॉन जीरो हैं हमने अलग कर लिया। अब ये हमारा जो केस था वो अब हम थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन बनाना चाह रहे हैं, तो eleven by thirty two, three by eight, nine by thirty two को हमने अलग कर लिया। इसमें सबसे बड़ा वाला कौन सा है ये देख लो, सबसे छोटा, सॉरी सबसे छोटा पहले देखो ये, और सबसे बड़ा ये उठा लो। जो हमारा जो बेसिक इन्होंने कंडीशन दी है वो हमारा ये सेटिस्फाई करेंगे डेफिनेटली। उसके बाद ये टेबल बनाइए, eleven by thirty two, three by eight. अब हमें ये प्रोबेबिलिटी लेके चलेंगे eleven by thirty two, three by eight, nine by thirty two. अब देखिए चूंकि सबसे छोटा ये हमने चूज किया है और इसका बड़ी हमने ये चूज किया, बड़ी मतलब साथी थ्री बाई एट चूज किया है, साथी जो बड़ा है इसकी वैल्यू बड़ी है तो बड़ी बड़ी ये हो गया, और ये बेसिक एलिमेंट मतलब फर्स्ट three by nine by thirty two को हमने चूज किया है तो इसके सामने ये वाला जीरो होगा और ये ये जीरो होगा इस वाले में, वन और टू का देखा जाए तो इसमें क्या होगा, ये एलिमेंट निकालने के लिए ये x क्या होगा, इसमें टू से मल्टीप्लाई करोगे, क्योंकि अब ये थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन हो गया तो three minus one equal to two, जो मल्टीप्लाई होगा टू से होगा, two into nine by thirty two, तो ये जो वैल्यू आई two into nine by thirty two, तो नाइन बाई सिक्सटीन ये आ गया। ऐसे ये क्या आएगा, one minus nine by sixteen, seven by sixteen, ये तो जीरो हो गया। बाकी ये एलिमेंट कैसे आएगा, two into eleven by thirty two, ये आ गया। ये वाला एलिमेंट कैसे आएगा, ये जो आया है ये एलिमेंट उसको वन माइनस कर दो तो ये आ जाएगा। इस तरह से पूरा टेबल भर जाएगा। देखिए सारा मैंने निकाल दिया है। इक्वेशन से भी निकाल सकते हैं ऐसे, क्वेश्चन मार्क क्या आ गया five by sixteen, double question mark वाली ये वाली वैल्यू कैसे आएगी, वन माइनस ये जो आ चुकी है फाइव बाई सिक्सटीन, तो ये, तो इस तरह से ये देख लीजिए स्टेप ऐसे भी निकाल सकते हो। तो इसमें जो वैल्यू जहाँ जहाँ है वहाँ वहाँ फिल कर दो, तो ये थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन का आंसर आ गया। अब इस आंसर को हमें फोर पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन की जो टेबल है उसमें फीड करना है। तो लिखा हुआ है now equation one in figure and equation three and equation four, final solution. Equation four ये हो गया, इक्वेशन थ्री कौन सा है, फोर को यूज करना है फिगर वन, आप चले जाओ, मतलब ये इसका जो सोल्यूशन आया ये, और सबसे पहले जो इस फिगर में सिंपल सीधी बात, ये जो फिगर है ये, ये इसी में जो, जो क्यू वन आया है ये यहाँ भरा जाएगा, और ये जो थ्री पॉइंट का सोल्यूशन क्यू टू आया वो यहाँ भरा जाएगा। चूंकि देखो यहाँ नीचे जीरो है, इसको नहीं टच करेंगे, ये जहाँ रहेगा वहीं छोड़ देंगे, ऑर्डर वही उसी वे में भरने भरते चले जाएंगे। मान लो ये कहीं सेंटर में होता तो ये सेंटर वाला ऐसे जैसे जीरो है तो जीरो ही रहता, बाकी उसके अगले वाले में फिट कर देते। तो क्यू टू जो वैल्यू आई है वो यहाँ भर जाएगी, तो फाइनल, फाइनल आंसर ये आ गया। ये दिया हुआ था हमें, हमें बस ये, यही टेबल, इसमें इतनी चीज़ें हमें निकालनी थी। ये थ्री पॉइंट से आया हमारा zero seven by sixteen nine by sixteen, देखो zero seven by sixteen nine by sixteen, zero seven by sixteen nine by sixteen, और ये क्या आया eleven by sixteen five by sixteen zero, eleven by sixteen five by sixteen zero. तो इस तरह से हमारा फाइनल ये आ गया डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। Three point distribu-, sorry four point distribution को कैसे हमने डिस्ट्रीब्यूट किया है। कंप्लीट डिस्ट्रीब्यूशन हमारा आ गया Q one Q two Q three. अब इसको ऐसे आंसर के फॉर्म में लिख लीजिए, क्यू वन, क्यू वन क्या होएगा, ये पूरा पहला column Q one, Q two का आ जाएगा दूसरा कॉलम, क्यू थ्री आ जाएगा तीसरा कॉलम, तीसरा क्यू वन ये पूरा कॉलम हो जाएगा क्यू वन, ये पूरा कॉलम क्यू टू, ये क्यू थ्री। तो बस आंसर के फॉर्म में लिख लिया हमने, ये आ गया Q one Q two Q three. Answer check करना हो चेक कर सकते हो, ये पूरे Q one thirteen by sixteen plus zero plus zero plus three by sixteen, ये ऐड करोगे तेरह चौदह पंद्रह सोलह, ये आ गया वन। ये sigma Q two zero plus seven by sixteen plus nine by sixteen plus zero, नौ सात सोलह, तो ये भी आ गया वन। इसको भी ऐड कर लो, इलेवन प्लस पाँच सोलह, तो ये भी ऐड गया वन, ये वन आ रहा है। बाकी ये ऐसे ऐसे ऐड करोगे तो इलेवन बाई सिक्सटीन, तेरह by sixteen plus zero plus eleven by sixteen, ये होना चाहिए थ्री इंटू पी वन। ऐसे ये, ये ऐड करोगे तो ये हो जाएगा थ्री इंटू पी टू, ये ऐड करोगे थ्री इंटू पी थ्री, ये ऐड करोगे थ्री इंटू पी फोर, इस तरह से बनेगा, ठीक है। मतलब ये होना चाहिए, अगर आप, आप क्रॉस चेक कर रहे हो आपका ये नहीं आ रहा तो इसके मतलब आपके आंसर में कोई गड़बड़ी है। तो यही मैंने आंसर यहाँ वेरीफाई कर दिया है। देखिए पी वन हमने निकाला, थ्री करो या इनको हाफ थ्री से डिवाइड कर दोगे तो इस वे में भी कर सकते हैं। पी वन इक्वल टू ये तीनों ऐड किए, तीन से डिवाइड कर दीजिए, या थ्री इधर भेज सकते हो। ऐसे P two, P one, P two, P three, P four, ये वैलिड होना चाहिए। और ये हमारा पी वन दिया हुआ है जो यहाँ से भी वही आ रहा है, तो हमारा आंसर सही है।
ये आप समझाने के लिए सारी चीज़ें हैं बस। शॉर्टकट मेथड देख लीजिए कैसे करते हैं। चार वैल्यू दी हुई है प्रोबेबिलिटी की, seven by sixteen, one by four, one by eight, three by sixteen. सबसे पहले क्या करना है शॉर्टकट में, जो वैल्यू दी जैसे दी हुई है जो इस ऑर्डर में वैसे ही रहना, उसको नहीं कम छेड़ते हैं, ठीक है। इसमें सबसे छोटा वाला उठा लो और सबसे बड़े वाले को अंडरलाइन कर दो। ये ऐसे टेबल बना लो। अगर n इक्वल टू फोर है तो ये ऐसे तीन कॉलम बनेगी, वन टू थ्री कॉलम। अब ये देखिए सबसे छोटा कौन सा था, ये वाला ना, तो इसके इसके ये वाला एलिमेंट तो रहेगा नॉन जीरो, बाकी इसके सामने ये और ये ये सब जीरो हो जाएंगे। ऐसे इधर में इसका बड़ी कौन सा है, बड़ी ये है, तो ये तो नॉन जीरो रहेगा और इसके इसमें बाकी बाकी ये पूरे कॉलम में सारे जीरो हो जाएंगे। तो ये कैसे निकलेगा, ये वाला एलिमेंट आपको बताया था, चूँकि n इक्वल टू फोर वाला केस है तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, बाकी ये निकलेगा वन माइनस थ्री बाई ये वाली value, one minus three by eight, five by eight. तो ये तो वही मेथड है जो हम लोग पहले सीखते आए हैं। और फास्ट अब आकी बाकी वैल्यू कैसे निकलेगी वो हमें देखना है कि कैसे फास्टली निकलती है। हमें क्या करना है, थ्री पॉइंट फोर पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन को थ्री पॉइंट में कन्वर्ट करना है। फटाफट क्या करोगे, थ्री से मल्टीप्लाई कर दो इसमें और इससे माइनस करके दो से डिवाइड कर दो, ये आ गया three P minus Q upon two, ये लगा दिए, ये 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 आ गया। अब ये हमारा चार वैल्यू मिल रही है जिसमें एक वैल्यू जीरो है, इसको छोड़ दो, ठीक है, केवल तीन हमें रखना है, जो जीरो वाला है उसको छोड़ दो, तो ये आ गया। अब इसको सॉल्व कर लो, थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन के न्यूमेरिकल्स को जैसे सॉल्व करते हैं वैसे सॉल्व कर लो। Eleven by thirty two, three by eight और नाइन बाई थर्टी टू, ये आ गया। थ्री पॉइंट के डिस्ट्रीब्यूशन वाला जो शॉर्टकट है उसे सॉल्व कर लो। फिर इसमें भी वही करना पड़ेगा, जो सबसे छोटा है वो चूज करो, ये चूज कर लिए सबसे छोटा, तो इसमें टू, अब चूंकि ये अब थ्री पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन का केस हो गया, ठीक है, अब इसमें टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया, ये वैल्यू आ गई, ये इधर वाली जीरो होगी, इसका बड़ी ये हमने लिया है तो ये वाली वैल्यू होगी one by nine by sixteen.
ये जीरो है तो ये क्या होगा, ये value value two into eleven by thirty two, eleven by sixteen, eleven by sixteen आ गया तो ये वैल्यू आ जाएगी one minus eleven by sixteen, five by sixteen. ये पूरा टेबल आ गया। इस टेबल को अब कहाँ यूज करना है, यहाँ यूज करना है। तो इसमें ये, ये और इस जगह आएगा तीनों वैल्यू, क्योंकि इसका तीसरा वाला जीरो है, इसमें वैसे तीसरा वाला जीरो है, तो पहला दूसरा और अगला यहाँ जाएगा, ठीक है। इस तरह भरना है हमें। तीन वैल्यू जो मिल रही है zero, seven by sixteen, nine by sixteen, कैसे भरोगे, यहाँ आएगा जीरो, यहाँ आएगा सेवन बाई सिक्सटीन और नाइन बाई सिक्सटीन इस वाले में भरेंगे। ऐसे यहाँ eleven by sixteen, five by sixteen, देखिए यहाँ eleven by sixteen, five by sixteen और तो यहाँ भरोगे इलेवन बाई सिक्सटीन, यहाँ फाइव बाई सिक्सटीन और यहाँ भरोगे अगले, इसको छोड़ के यहाँ जीरो, ठीक है। ये तो पहले से ही है, इसको नहीं टच करोगे। तो बस यही टेबल यहाँ लास्ट में लिखी हुई है, ठीक है। ये हो गया आपका Q1, ये हो गया आपका Q2, ये हो गया आपका Q3। तो यहाँ Q1 आपका आ गया five by eight, zero, three by eight, zero. Q two आ गया zero, seven by six, zero, nine by six. Q three आ गया eleven by sixteen, five by sixteen, zero और जीरो। ऐसे चलेंगे। क्यू थ्री निकालो, लिखोगे तो ऐसे लिखोगे, ये क्यू टू लिखोगे तो ऐसे ये पूरी वैल्यू लिखोगे कॉमा लगा के, क्यू वन लिखोगे तो ये लिखोगे। इस तरह से हमारा हमने, उम, डिस्ट्रीब्यूट किया फोर पॉइंट्स को, ठीक है, तीन इक्वेशन में, ठीक है। Seven by sixteen, one by four, one by eight, three by sixteen को तीन हमने इक्वेशंस में डिस्ट्रीब्यूट किया है। तो यहाँ से ये टॉपिक हमारा, अ, ओवर होता है, एलियस मेथड हमारा यहाँ ख़त्म होता है। Thank you to all.